Welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज की वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि पुलिस थाने से जमानत कब और कैसे लें, क्योंकि ये जानकारी ऐसी है जो प्रत्येक व्यक्ति को ध्यान में अवश्य रखनी चाहिए। क्योंकि अभी क्या हो रहा है वर्तमान में या फिर फ्यूचर में ऐसा हो सकता है, क्योंकि बहुत से लोगों के साथ में क्या होता है कि कई लोग क्या करते हैं कि फॉल्स एलिगेशन वगैरह लगा देते हैं, झूठे आरोप लगा देते हैं, या फिर बिना वजह फंस जाते हैं, या फिर किसी के कारण फंस जाते हैं, यहाँ पे उनका दोष नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या है कि कोई के साथ में भी कभी भी कोई भी ये घटना हो सकती है, इसलिए इस जानकारी को ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है कि यहाँ पे पुलिस थाने से जमानत कब और कैसे ली जाती है, किस तरीके से ली जाती है। तो यहाँ पे एक एडवोकेट होने के नाते पूरी जानकारी आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा वीडियो बिल्कुल अंत तक देखिए, तभी पूरी जानकारी आपकी समझ में आएगी। उससे पहले बता दूं, इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe भी कीजिए, बेल आइकन भी दबाइए, वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दीजिए। और मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, अपॉइंटमेंट लेके मुझसे बात कर सकते हैं और अपनी कानूनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं कि जमानत दो तरीके से ली जाती है, पहली थाने से, दूसरी कोर्ट से। तो यहाँ पे थाने की बताऊंगा पहले, फिर कोर्ट की भी बता दूंगा। तो चलिए यहाँ पे मैं डिस्कस करता हूँ इसके बारे में। तो यहाँ पे C R P C four thirty six section में ये प्रावधान किया गया है कि अगर कोई मामला जमानती है और जमाती जमानती मामले के तहत अगर किसी को गिरफ्तार किया गया है और वो मामला तीन साल से कम का है, तो यहाँ पे उसकी जमानत थाने से ही हो जाएगी। इस बात को बहुत ही ध्यान में रखना है। यहाँ पे क्या होता है कि कई लोग फंस जाते हैं, उनको इसकी जानकारी नहीं होती है। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ, एक बार और बता देता हूँ कि अगर कोई मामला जमानती है, किसी जमानती धारा के तहत अगर किसी को पुलिस के द्वारा गिरफ्तार किया गया है, तो उसकी जमानत, अगर मामला तीन साल से कम का है तो उसकी जमानत थाने से ही हो जाएगी। इस बात को ध्यान में रखना है। ये C R P C four thirty six section में इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे ये बात बता देता हूँ कि इसमें जमानत किस तरीके से मिलेगी। इसमें C R P C one sixty nine section में ये प्रावधान किया गया है कि अगर किसी पुलिस अधिकारी को, जिसको वो गिरफ्तार करके लाते हैं, अगर उसका कोई एविडेंस यहाँ पे नहीं मिल पाता है, कोई साक्ष्य नहीं मिल पाता है, तो यहाँ पे वो पुलिस अधिकारी क्या कर सकते हैं कि उसका बेल बॉन्ड भरवा के और उसको जमानत के ऊपर पुलिस थाने से ही छोड़ सकते हैं। तो ये यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि अगर कोई मामला तीन साल से कम का है, वो जमानती है, तो यहाँ पे उसकी जमानत थाने से ही हो जाएगी। फर्स्ट ये होगा।
इसमें यह बात और क्लियर कर देता हूं कि जब भी उस आरोपी को जमानत के ऊपर पुलिस वालों के द्वारा, पुलिस थाने द्वारा छोड़ा जाएगा तो उसको ये शर्तें बताई जाएगी। अगर वो इन शर्तों को पूरा करता है, फॉलो करता है, तभी उसको क्या किया जाएगा, जमानत के ऊपर छोड़ा जाएगा। तो यहाँ पे कौन कौन सी शर्तें हैं, तो इसमें पहली शर्त आती है, उसको यह शर्त बताई जाएगी कि अगर उसको कोर्ट में कभी भी बुलाया जाता है तो वो कोर्ट में हाजिर हो। इस मामले को लेके अगर उसको कोर्ट में बुलाया जाए तो वो कोर्ट में हाजिर हो। दूसरी शर्त यह होगी कि उससे अगर कोई पूछताछ की जाती है इस मामले को लेके फ्यूचर में तो पूछताछ में सहयोग करे। तीसरी शर्त यह होगी कि उसके ऊपर जिसने शिकायत दर्ज करवाई है उस शिकायतकर्ता को किसी भी तरीके से परेशान नहीं करे। चौथी शर्त ये होगी कि वो गवाह और सबूत को प्रभावित नहीं करे। तो ये शर्तें होगी। अगर वो इन शर्तों को फॉलो करता है तो उसको पुलिस के द्वारा ही, पुलिस के थाने से ही यहाँ पे उसको जमानत मिल जाएगी। तो ये जमानत कब तक वैध होगी, कब तक ये जमानत मानी जाएगी जो पुलिस थाने से उसको जमानत दी गई है? तो ये जमानत तब तक मानी जाएगी जब तक पुलिस कोर्ट में चार्जशीट पेश नहीं कर देती है। जब पुलिस कोर्ट में चार्जशीट पेश कर देगी तो उसको कोर्ट से फिर जमानत लेनी पड़ेगी। तो फिर होगा क्या, फिर ऐसे होगा कि कोर्ट या पुलिस थाने से उसके पास में जाएगा नोटिस, नोटिस जाएगा, नोटिस के आधार पे उसको बताया जाएगा कि इस तारीख को उसको कोर्ट में हाजिर होना है। फिर वो कोर्ट में हाजिर हो या फिर पुलिस वालों के पास में भी जा सकता है, ये भी आ सकता है उसमें लिखा हुआ कि वो पुलिस के पास में हाजिर हो, फिर पुलिस वाले उसको लेके जा सकते हैं कोर्ट में, ऐसा भी आ सकता है। तो फिर वो वहाँ पे हाजिर होगा और वहाँ पे हाजिर होने के बाद में उसको बस यही कहना एक आवश्यक है कि यहाँ पे उसका मामला जमानती है और यहाँ पे उसको पहले पुलिस थाने से जमानत मिल चुकी है और जो भी एविडेंस है वहाँ पे सबमिट करे। इस तरीके से उसको वहाँ से कोर्ट से भी जमानत मिल जाएगी। तो यह प्रक्रिया इन मामलों में चलती है, पुलिस थाने से इस तरीके से जमानत मिलती है, फिर कोर्ट में ऐसे प्रोसीजर चलता है और इस तरीके से जमानती मामलों में जमानत मिल जाती है। तो पूरी प्रक्रिया आपके समझ में आ गई होगी तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए और मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, अपॉइंटमेंट लेके मुझसे बात कर सकते हैं। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।